दोस्तों, बिहार शिक्षक भर्ती में एक बड़ा यू टर्न आया है। यहाँ पर अदर स्टेट की जो फीमेल कैंडिडेट हैं, जिन्होंने सीटीईटी की परीक्षा में 90 अंक से कम अंक हासिल किए हैं और जिनकी नौकरी लग भी चुकी थी और फिलहाल वो जॉब में भी हैं, उनको कारण बताओ नोटिस जारी किया गया है, क्योंकि हाल ही में 15 मई को पटना हाईकोर्ट का एक आदेश आया है और आदेश में ये बात बिल्कुल स्पष्ट की गई है कि अदर स्टेट की जो फीमेल कैंडिडेट हैं उनको किसी भी प्रकार का आरक्षण या रिजर्वेशन का लाभ नहीं मिलेगा। जो रिजर्वेशन का लाभ मिलेगा वो सिर्फ बिहार स्टेट की जो फीमेल कैंडिडेट हैं उनको मिलेगा। यानी कि जो जनरल फीमेल हैं और जो अदर फीमेल हैं, अगर वो बिहार की रहने वाली हैं तो उनको यहाँ पर रिलैक्सेशन मिलेगा पाँच परसेंट का। लेकिन अगर आप अदर स्टेट की फीमेल हैं तो आपको यहाँ पर रिलैक्सेशन नहीं दिया जाएगा, आपको सीटीईटी में नब्बे अंक लाने ही होंगे। फिलहाल कोर्ट के आदेश के बाद यहाँ पर एक बड़ी बात जो सामने आ रही है वो ये है कि ऐसी बहुत सी फीमेल कैंडिडेट हैं जो कि अदर स्टेट से हैं और जिनका चयन हो भी चुका है बिहार शिक्षक भर्ती परीक्षा चरण एक के माध्यम से, उनको भी अब बाहर करने के बारे में बात की जा रही है। नोटिस जारी कर दी गई है और ये भी कहा जा रहा है कि आप इसका कारण बताएं कि आपको बाहर क्यों ना किया जाए। फिलहाल अगर कोर्ट का आदेश है तो निश्चित रूप से ये सभी पर अप्लाई होगा। यानी कि अदर स्टेट की जो फीमेल कैंडिडेट हैं जिन्होंने सीटीईटी में नब्बे अंक हासिल नहीं किए हैं, नब्बे अंक से उनके कम अंक हैं और वो चयनित हो भी गई हैं, तो अब वो बाहर हो जाएंगी। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि इसकी शुरुआत भी हो चुकी है। कार्यालय जिला शिक्षा पदाधिकारी औरंगाबाद की ओर से एक स्मार पत्र यहाँ पर जारी किया गया है। इसमें जो बातें लिखी गई हैं इनको पॉइंट टू पॉइंट आप समझ लीजिए क्योंकि बहुत ही इंपॉर्टेंट है ये। ये स्पष्टीकरण के संबंध में है। कहा जा रहा है कि उपरोक्त विषयक अंकित करना है कि आप सभी की नियुक्ति बिहार लोक सेवा आयोग के विज्ञापन संख्या सत्ताईस बटा दो हज़ार तेईस, आपको याद होगा कि विज्ञापन संख्या सत्ताईस बटा दो हज़ार तेईस ये बिहार टीआरई टू के माध्यम से भर्ती पूरी हुई थी। शिक्षक भर्ती परीक्षा का यह तीसरा चरण था, सॉरी दूसरा चरण था। तो यहाँ पर कहा जा रहा है कि आपके द्वारा उपस्थित शैक्षणिक प्रशैक्षणिक प्रमाण पत्रों के अवलोकन से स्पष्ट है कि आपकी योग्यता विद्यालय अध्यापक हेतु समुचित नहीं है। विवरण दिया गया है, इसमें नाम दिया गया है, वर्ग दिया गया है सिक्स टू एट, विषय दिया गया है हिंदी संस्कृत जो भी ये विषय है। शिक्षक पात्रता परीक्षा यानी कि सीटीईटी में जो अंक हैं आप देख सकते हैं कि 86, 86, 84, 88, 89, 86, 83, 82 और 87 अंक।
और जो अभियुक्ति है वो बिहार राज्य का निवासी नहीं। तो ये बात यहाँ पर लिखी गई है। तो यहाँ पर कहा जा रहा है कि अधोहस्ताक्षरी कार्यालय ज्ञापांक एट डबल सिक्स दिनांक सोलह फरवरी 2024 के द्वारा आप सभी के शिक्षक पात्रता परीक्षा का प्राप्तांक साठ प्रतिशत से कम रहने पर, मतलब कि नब्बे अंक से कम रहने पर नियुक्ति हेतु मात्र नियुक्ति हेतु पात्र नहीं होने के कारण स्पष्टीकरण की मांग की गई थी। ज्ञात हो कि किसी प्रकार के आरक्षण का लाभ सिर्फ बिहार राज्य के निवासियों को ही देय है। बिहार लोक सेवा आयोग द्वारा जारी दिशा निर्देश एवं विज्ञप्ति के आलोक में माननीय उच्च न्यायालय पटना द्वारा निर्गत न्याय निर्णय के उपरांत निदेशक माध्यमिक शिक्षा बिहार पटना ने पत्रांक संख्या एक हज़ार तीन सौ इकतालीस दिनांक पंद्रह मई 2024 के द्वारा स्पष्ट किया है कि बिहार राज्य के बाहर के अभ्यर्थियों को शिक्षक पात्रता परीक्षा में उत्तीर्णांक हेतु पाँच प्रतिशत का जो छूट है वो दे नहीं होगा। तो उक्त के आलोक में आपके शिक्षक पात्रता परीक्षा यानी कि सीटीईटी में जो प्राप्तांक है वो साठ प्रतिशत से कम होने के कारण आपके उम्मीदवारी निरस्त करने योग्य है। अतः आप तीन दिनों के अंदर स्पष्ट करें कि क्यों न आपके अभ्यर्थित्व को निरस्त करते हुए आपका औपबंधिक नियुक्ति पत्र को रद्द किया जाए। समयावधि में जवाब नहीं प्राप्त होने पर यह माना जाएगा कि इस संदर्भ में आपको कुछ नहीं कहना है और तदालोक में विभाग द्वारा अग्रतर कार्रवाई की जाएगी। तो यहाँ पर देखो बात यह की जा रही है कि जो भी फीमेल कैंडिडेट अदर स्टेट की हैं, जो बिहार राज्य के निवासी नहीं हैं, अगर सीटीईटी में उनका अंक नब्बे अंक से कम है तो उनको बाहर करने के बारे में बात की जा रही है। उनको पहले तीन दिन के अंदर उनसे जवाब मांगा गया है और अगर वो समुचित जवाब नहीं दे पाते हैं या फिर जवाब नहीं भी देते हैं तो फिर मतलब अग्रिम कार्रवाई होगी, यानी कि उनका जो कैंडिडेचर है वो निरस्त कर दिया जाएगा। तो ये एक बड़ी खबर है और डेफिनेटली जो अगर ये बिंदु पहले ही स्पष्ट रहता कि अदर स्टेट की जो फीमेल कैंडिडेट हैं वो नब्बे अंक से कम होने पर आवेदन ना करें, तो इतना लंबा जो ये पूरा मामला चला है, जो एक कन्फ्यूजन सामने आया, ये कन्फ्यूजन सामने न आता और अंततः मामला कोर्ट में न, न जाता और कोर्ट के आदेश के बाद ये कहानी न बनती। तो थोड़ा सा जो नीति नियंता है उनको भी इस बात का ध्यान रखना चाहिए कि जो पॉइंट संदेहास्पद हो उस पर थोड़ी सी मतलब क्लियरिटी, क्लियरेंस वहाँ पर दे देना चाहिए था। फिलहाल जो कुछ भी चल रहा है तो इसके मुताबिक अब यही है कि अदर स्टेट फीमेल कैंडिडेट को भी कोई छूट बिहार शिक्षक भर्ती परीक्षा में नहीं मिलेगी। नब्बे अंक से कम अंक है तो आवेदन न करें, कोई फ़ायदा नहीं है। और जो आवेदन करके चयनित हो भी चुकी हैं, अब फिलहाल यहाँ पर नोटिस के मुताबिक अब उनको बाहर किया जाना तय किया गया है। तो ये अपडेट है और आपको ये जानकारी हमारे Telegram channel study with Gyan Prakash पर भी मिल जाएगी, तो ज्वाइन कर लीजिएगा। धन्यवाद।